नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूटूब चेनल MP Exam News में आज की इस वीडियो में हम जालेंगे 6 अक्टूबर 2021 के मद्ध प्रदेश करेंट अफेर्स के बारे में इसलिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आपको इसका पीडियो चाहिए तो आप हमारा ये टेलिग्राम गुरूप जोइन कर लीजिए इसमें आपको डेली मद्ध प्रदेश करेंट अफेर्स की पीडियोप मिल जाया करेगी लिंक डिस्क्रेप्शन में भी है या आप टेलिग्राम में जाकर सीधे सर्च कर सकते हैं एमप इग्जाम न्यूज और ये गुरूप आपके सामने आ जाएगा चलिए सुरू करते हैं आज का मद्ध प्रदेश करेंट अफेर्स लेकिन उससे पहले जानेंगे कल के प्रस्न का उत्तर जो हमने आपसे पूछा था प्रस्न था गरीबनात का मेला मद्ध प्रदेश के किस जिले में लगता है तो ये लगता है मद्ध प्रदेश के साजापूर जिले में गरीबनात का मेला मद्ध प्रदेश के साजापूर जिले में लगता है और मद्य प्रदेश में सरवधिक मेले किस जिले में लगते हैं ये लगते हैं उज्जेन जिले में और उज्जेन जिले में ही सिंगस्त का मेला भी लगता है जो की 12 वर्स में एगवार आयोजित होता है जो छिप्रा नदी के किनारे पर लगता है और प्रदेश में सबसे कम मेले किस जिले में लगते हैं ये लगते हैं होसंगावाज जिले में ये है आज का प्रस्न इसका उत्तर आपको कमेंट में देना है कि भारत का डेट रायट किसे कहा जाता है पीटमपुर को, भुधिनी को, मंडी दीप को या पीलू खेडी को इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर देए चली सुरू करते हैं आज का मद्ध्रदेश करेंट अफेर्स पहला प्रस्न है मद्ध्रदेश का कौन सा जिला, ग्रामीन आवादी की संपत्ती के अधिकार का अविलेक तियार करने में देश का पहला जिला बन गया है तो ये बन गया है मद्ध्रदेश का हरदा जिला स्वामित्वी योजना के अंतरगत ग्रामीड आवादी की संपत्ति के अधिकार का अभिलेक तियार करने में हर्दा जिला देश का पहला जिला बन गया है और बर्तमान में मद्ध्य प्रदेश के पंचायत एवं ग्रामीड विकास मंत्री कौन है यह है डाक्टर महेंडर सिंग सिसो दिया और चोविस अपरेल को राश्टी पंचायत दिवस मनाया जाता है चोविस अपरेल 2020 को प्रदान मत्री स्री नरेंडर मोदी ने स्वामित्वी योजना की घुसना की थी चलते है नेकस परशने पर मद्द्ध्रदेसराज सुटिंग एकैडमी के खिलाडी एज़्वरे प्रताव सिंह तोमर ने issfama जूनियर बर्ड चेंपियंशिप में कौन सा पदक जीता है तो इन्होंने जीता है स्वन्ण पदक मद्ध्य प्रदेश राज्जी सूटिंग अकेडमी के खिलाडी और टोक्यो ओलंपियन स्री एसबर प्रताप सिंग तोमर ने ISSF जूनियर बर्ड चेंपियंशिप में स्वन्ण पदक जीता है इन्होंने इस चेंपियंशिप में 463.4 रंग अरजित कर जूनियर बर्ड रिकार्ड बनाया है वो मद्यप्रदेश राज्जी सूटिंग अकेडमी कहां इस्तित है यह राजधने भोपाल में इस्तित है आप देख सकते हैं डिरेक्टरेड ओफ एमपी स्पोर्ट भिभाग का कटाउट है टोक्यो ओलम्पियन एसबर प्रताप सिंग तोमर वोन आई एसएसफ जूनियर बर्ड चेंपियनसिफ इन फाइनल ओ जो मद्यप्रदेश की खेल मंत्री है यह सोधरा राजे सिंधिया जी इन्होंने भी इन्हें कॉंग्रेचुलेट किया है चलते हैं नेक्स प्रसन पर नेक्स प्रसन है IIFL हुरून इंडिया रिच लिस्ट 2021 में मद्यप्रदेश के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है तो यह है दिलीप सूर्यवनसी IIFL हुरून इंडिया रिच लेस्ट 2021 में मध्य प्रदेश के सबसे अमीर व्यक्ति दिलीब सूरेवनसी है और दिलीब सूरेवनसी दिलीब बिल्ड कोईन के मालिक है इनकी संपत्ती 4100 कडोर रुपे है और भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कोई है यह हैं Reliance Industries के मालिक रिमुके संबानी Next question है तीन मंडलों में Automatic Washing Plant लगाने वाला पहला Railway Zone बन गया है तो यह है पस्चीमी मध्य Railway तीनों मंडलों में Automatic Washing Plant लगाने वाला पहला Railway Zone पस्चीमी मध्य Railway बना है और मद्य प्रदेश पस्चीमी मध्य Railway के अंतरगत आता है भुपाल इस्तित हभीवगंज Railway Station पर प्रदेश का पहला Automatic Coach Washing Plant लगाया गया है और बरतमान में Railway Zone की संख्या कितनी है? 18 और पस्चीमी मध्य Railway के अंतरगत भुपाल, जवलपूर और कोटा मंडल आते हैं ये भी आपको याद रखना है अगला प्रस्ण है हल ही में पच्मली मेराथन का कौन सा संस्क्राण आयोजित किया गया है? तो अभी हाली में आयोजित किया गया है तीसरा संस्क्राण प्रदेश के खुपसूरत हेल स्टेशन पच्मली के नेसरगिक सोंदर और प्राकरतिक बातावरण से परेटकों को रूबरू कराने के उद्देश सी से जो मध्य प्रदेश का टूरिस्म बोर्ड है इसके द्वारा पच्मली मेरा थन का आयोजिन किया गया और ये इसका तीसरा संस्क्राण था पच्मली कहां इस्ति थे? ये मध्य प्रदेश के होसंगावाज जिले में इस्ति थे ये इस पर आप देख सकते हैं जनसंपर्ग विभाग का कट आउट भी है अब हम करेंगे मध्य प्रदेश करंट अपेर्स के कल के प्रस्नों का रिवीजन चलिए शुरू करते हैं पहला प्रस्न था हाली में मुख्यमंत्री स्री सिवरासिंग चोहान ने कून सी योजना लागू करने की घोशना की है तो ये इसका सयुत्तर होगा उद्धम करांती योजना अगला प्रस्न है निम्न में से कौन सा एक्ट मध्य प्रदेश सरकार लागू करने जा रही है तो इसका सयुत्तर है ओप्सन नमबर B टाइटलिंग एक्ट 2021 अगला प्रस्न है हली में चर्चा में रहे नेहा राठोर और विवेक राठोर का संबंद किस जिले से है तो इनका संबंद है मध्य प्रदेश के देवास जिले से यह अगला प्रस्न है मध्य प्रदेश के किस विभाग ने सिसु मृत्यूदर कम करने के लिए A-S-A-A-N-A-S-A-V-Y-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S-A-N-S को भी सब्सक्राइब जरूर करें